Hello and welcome to E review. मौका eid का है और eid तो सिर्फ स्टार bhaijaan की है। जी हाँ, Salman खान जो इस eid पर ला रहे हैं tubelight. Kabirkhan की tubelight उन लोगों की इमोशनल जर्नी है जिनकी जिंदगी देश में हुई वॉर की वजह से तबाह और बर्बाद हो जाती है और सैनिकों के परिवार वाले किस तरह अपनों से बिछड़ जाने के गम को आंसुओं में पी जाते हैं। तो चलिए देखते हैं भाइयों की बेपनाह मोहब्बत की मिसाल tubelight. बजरंगी bhaijaan में Salman की मासूमियत और भोलेपन का अद्भुत रूप दर्शकों को देने वाले kabirkhan की tubelight Salman की उसी शख्सियत, ईमानदारी, सच्चाई में विश्वास और यकीन ढूंढने की कोशिश कर रही है। तो चलिए देखते हैं 1962 में हुई इंडो चाइना वॉर की पृष्ठभूमि पर बनी और यकीन पर टिकी इस फिल्म पर दर्शकों के यकीन की दिलचस्पी होगी या नहीं। माँ बाप के प्यार से महरूम एक दूसरे की उंगली पकड़ बड़े हुए दो भाई लक्ष्मण और भरत यानी Salman और सोहेल की जिंदगी एक दूसरे के प्यार और हिम्मत के यकीन पर टिकी है। एक दूसरे से अलग होने के ख्याल से भी दोनों की आंखों से आंसू छलकने लगते हैं। अंतरात्मा की गहराई से जुड़े लक्ष्मण और भरत को यूं तो चाचा यानी ओमपुरी ने पाल पोस कर बड़ा किया है, बट इनके प्यार की मिसाल पूरा गांव देता है। जिंदगी की दौड़ में पिछड़े लक्ष्मण को tubelight कहकर मजाक उड़ाने वाले हर मुंह को भरत के हाथों मुंह की खानी पड़ती है, जबकि भरत अपने मंद बुद्धि लेकिन प्यारे सीधे साधे भाई के लिए हमेशा ढाल बनकर खड़ा रहता है। भरत के आर्मी में जाने के बाद अकेले लक्ष्मण की जिंदगी में है भाई का इंतजार, उसके लौट आने का यकीन और एक छोटे से बच्चे गू यानी मतीन का प्यार। गू के लगाव के चलते लक्ष्मण उसका हिमायती बन बैठता है और बच्चे और उसकी माँ को गांव वालों से बचाने की कवायद में यकीन की एक मिसाल देता है, जिसके चलते वो चट्टान भी हिला सकता है। और लक्ष्मण को मंद बुद्धि मानने वाले लोग उसकी समझदारी का लोहा मान जाते हैं। फिल्म की प्रोमो देख यकीन हुआ था प्यार की ताजगी से भरी एक ईमानदार सच्ची कहानी का, लेकिन अफसोस फिल्म में कहानी का नामो निशान नहीं है, बल्कि है एक धुंधली सी रूपरेखा जिसको खींच तान कर tubelight की शक्ल देने की कोशिश की गई है। भाइयों की मोहब्बत की अच्छी शुरुआत के बाद सोहेल के आर्मी में चले जाने के बाद Salman करते हैं भाई के लौटने का इंतजार और दर्शक किसी मनोरंजक दिल को छूने वाले लम्हे का, लेकिन दोनों के हाथ आती है सिर्फ मायूसी। और फिर मतीन की शक्ल में पैदा होती है एक नई उम्मीद। बट इसके पहले मतीन अपना जादू चलाए या फिर इंटरवल के ठीक पहले बॉर्डर पर छिड़ी लड़ाई कोई रोमांच पैदा करे, फिल्म का फर्स्ट हाफ खत्म।
सेकेंड हाफ से बंधी उम्मीद भी तब धराशायी होकर गिर गई जब kabir मतीन की इनोसेंस और एनर्जी को भी नहीं भुना पाए। अदरवाइज salman और मतीन के बीच क्रिएट किए क्यूट मोमेंट्स शायद यादगार हो सकते थे। इसके ऊपर भाई के इंतजार और यकीन का ओवरडोज, जबरदस्ती ठूसी गई मतीन और उसकी माँ यानी जूजू की लाइफ हिस्ट्री, सब दर्शकों के सर चढ़ बुरी तरह इरिटेट करती है। और आखिरकार गांधी जी के बार-बार दोहराए आदर्शों के बोझ तले दब tubelight एकदम फ्यूज हो जाती है। बॉक्स ऑफिस पर करोड़ों का बिजनेस लाने में माहिर salman शायद बॉक्स ऑफिस के बादशाह हो सकते हैं, लेकिन इस बार tubelight में खिंची लक्ष्मण की तस्वीर एकदम बेरंग है और इसका पोर्ट्रेल एक कैरिकेचर से ज्यादा कुछ नहीं। tubelight salman की शायद पहली ऐसी फिल्म हो जहां उन्होंने सबसे ज्यादा आंसू बहाए हैं, लेकिन इन आंसुओं की नमी दिल तक पहुंचकर संवेदना और दर्द पैदा करने में कामयाब नहीं हो पाई है। सोहेल के पास स्क्रीन टाइम की कमी और ऑर्डिनरी वॉर सीन्स के चलते सिपाही का ये अवतार बिल्कुल ऑर्डिनरी है, लेकिन चाइनीज इंपोर्ट जूजू खूबसूरत लग रही हैं और मतीन बहुत क्यूट। सैनिक परिवारों के दर्द और तड़प का एहसास कराने की कोशिश में kabirkhan confused रहे और tubelight fused, और फिल्म को मिलते हैं टू स्टार्स।